तो अगर आप YouTube पे सर्च करते हो Money Making App तो वहाँ पे आपको इतने टाइप की वीडियोस देखने को मिलते हैं जहाँ पे लोग कहते हैं कि आप रोज के 500 रुपए कमा सकते हो 1000 रुपए कमा सकते हो, महिने का 30,000 रुपए कमा सकते हो तो आखर ये चीज़ में कितनी सचाई है तो इसी को टेस्ट करने के लिए आज मैं अपने फोन में इन एप्स को डाउनलोड करने वाला हूँ और एक नहीं दो नहीं बल्कि पूरे 48 आर्स के लिए इन्हें यूज करने वाला हूँ और देखने वाले हैं कि लास्ट में हमें कितनी अर्निंग होती है तो वीडियो को पुरा लास्ट तक देखना चला भई देख अपने क्या करता हूँ तो यहाँ पर मैंने यूट्यूब पर सर्च कर रहा है मनी मेकिंग अप तो यहाँ पर देखे काफी सारी अलगला टाइप की वीडियो आई है तो इन वीडियो को मैं देखने के बाद जो इनमें अप्स बताये गए हैं उन्हें मैं डाउनलोड करने वाला हूँ और यहाँ पर आप देखे तो अभी जो करनडली टाइम हो रहा है वो सुबह के 11 बच के 7 एम हो रहा है और 30 सेप्टेंबर है जब मैं वीडियो रिकॉर्ड करना स्टार्ट कर रहा हूँ तो भाई जो फर्स्ट आप हम यूज़ करने वाले उसका नाम है गूगल उपिनियन रिवर्ड यह एप ऑफिशली गूगल की तरफ से है तो परसनली मुझे बहुत ज़ादा उमीद है इस आप से कि इससे अच्छी कासी अर्निंग होगी तो देखते हैं कामकरके कि कितनी अ पांच मिनट हो गए और यहाँ पर मैंने अपना फर्स सर्वे भी फिल किया है गूगल उपिनियन रिवर्ड पे बड़ यहाँ पर करनली जो हमारा बैलन्स है वो अभी भी जीरो है मतलब कोई भी पैसे हमें यहाँ पर नहीं मिले और यहाँ पर अभी कोई भी सर्वे पर आप देख सकते हो कि लिखा है नो सर्वे एड इस टाइम तो यहाँ पर देख सकते हो कोई भी सर्वे यहाँ पर शो नहीं हो रहा नाम है यूगोव और ये भी बहुत जादा फेमास एप है यूट्योब पर बहुत सारे लोगों ने इस एप के बारे में वीडियो बनाई हुई है तो इससे भी मुझे काफी जादा उमीद है तो इसे एक बार मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ देखते हैं कि हमें इससे कितनी अ पूचे कहते हैं कि आपके अगर के अंदर वाइफाई है कार है की नहीं है कंप्यूटर है आपके बास की नहीं है तो इस टाइप की क्वेश्चन्स आपने देखा कि यहां पर पूचे कहते हैं तो यहां पर अभी हमें 50 पॉइंट्स करेंटली यहां पर मिल गए हैं तो यहां पर देखा रहा है कि आपको 50 points मिल गए लेकिन अभी के लिए यहां पर कोई भी survey है नहीं तो थोड़ा टाइम हम वेट करेंगे देखेंगे कि और survey क्या इसके अंदर आते भी है यह नहीं आते अब जो third app है जिसे हम use करने वाले उसका नाम है राकूटन इसके बारे मैंने काफी सारी अठी बाते सुनी है YouTube वीडियो के अंदर YouTube पे लोगों ने काफी सारी वीडियो बनाई है इस आप के बारे में तो इसको भी डाउनलोड करते हैं और देखते हैं कि इससे हमें कितनी earning होती है तो आप देखते हैं यहाँ पर हमने फर्स सर्वे जो है राकूटन के अंदर है कम्लीट कर लिए इसके अंदर basically कुछ भी नहीं दा इस सर्वे के अंदर इन्होंने बताया था कि कैसे आप को use करना है कैसे सर्वे वगरा कम्लीट करने है और कितने points मिलेंगे तो उस points से क्या ह होगा तो यहाँ पर आप देखते हैं कि हमें सिर्फ 4 points यहाँ पर मिलें और यहाँ पर अगर जो members profile यहाँ पर लिखा है यहाँ पर भी देखिए यहाँ पर मैंने basic household vehicle और work health जितनी भी इसके अंदर चीज़ें हैं यह सारी मैंने details fill कर दी हैं तो यहाँ पर अभी हमें कोई भ आप हमने try करें इसके अंदर जो major issue मुझे देखने को मिला है वो यह है कि यहाँ पर surveys ही नहीं है मतलब कि जो हमने google opinion reward survey app download करा था उसके अंदर भी एक छोटा था था उसके बाद कोई survey नहीं आया योगव के अंदर की भी देखिए एक survey आया उसके बाद कोई भी survey नहीं है औ we'll let you know when a new survey arrives और बाकी सब के अंदर भी यही चीज़े लिखी हुई है तो यहाँ बज अब जो fourth app हम use करने वाले उसका नाम है टोल्यूना influencer और इसके बारे में मैंने काफी सारा सुना है YouTube पे तो मैंने वही apps चूज करें जिनकी बहुत जादा popularity है और बहुत जादा popular apps है survey के उन्ही apps को मैंने यहाँ पर select कर रहा है तो इस app को भी try करते हैं कि इस से देखते हैं कितनी earning होती है तो अल्मोस्त एक गंटे की मैनत के बाद आप देखते हो तो यहाँ पर इस टोल्यूना के अंदर यहाँ पर देखिए point show हो रहे है 1100 और यहाँ पर जब इसके अंदर मैंने login करा तो यहाँ पर हमें सिबली एक सवाल पूछा गया था और उसके बाद यहाँ पर देखिए फ्लायर सर्वे के अंदर यहाँ पर शो करने लगया कि कोई भी सर्वे अवेलिबल नहीं है क्विक सर्वे के अंदर भी शो करने लगया कोई भी सर्वे अवेलिबल नहीं है premium survey के अंदर भी यहाँ पर कोई भी survey available नहीं था सिफ जो profile service थे उनी के अंदर थोड़े बहुत यहाँ पर service available थे और यहाँ पर उसी के अंदर हमें 1100 points मिले हैं अभी इसके अंदर थोड़े और service बाकी है जिनने हम और कर सकते जैसे कि automotive के हैं, finance के हैं, health के हैं, home and family internet के हैं, तो इन्हें आप कर सकते हैं, तो इनसे आपको हो सकता है 1800 तक की जो limit है वो पूरी achieve हो जाएगी, तो mostly अभी तक हमने जितने भी survey के apps डाउनलोड करें हैं, money making apps डाउनलोड करें, उसके अंदर जो सबसे जादा points हमें देखने को मिले हैं, वो सिर्फ टोलिउना के अंदर देखने को मिले हैं, बाकी के अंदर हमें उतने surveys ही नहीं देखने को मिले हैं और किसी के अंदर अगर survey देखने को मिला है भी, तो वहाँ पे हमें से 50 पोइंट्स ही जादा मैंक्स वहाँ पर देखने को मिले हैं सबसे जादा जो points हमें देखने को मिले हैं वो टोलिविना के अंदर देखने को मिले तो बाकी के surveys भी यहाँ पर जो available हैं उन्हें भी मैं fill करूंगा और फिर मिलता हूं आप से तो भाई almost 7-8 गंटे हो गए जब से अपने अपना first survey fill करना start करा था बट अभी तक हमें कोई भी नया survey और नहीं मिला है तो जितने भी हमने सुबह तक पैसे earn करे थे points earn करे थे वो सारे उतने के उतने ही हैं तो इस चीज़ को अभी के लिए मैं फिलाल stop कर रहा हूं कल सुबह हम फिर से start करेंगे देखते हैं कि कल तक हमें कोई नया survey मिलता है और अगर हमें कोई नया survey नहीं मिलेगा तो उस case में एक या दो मैंने app sort देखें survey के उनको भी download करेंगे और उन्हें भी try करेंगे तो मिलता हूं यहां पर मैं आपसे कल सुबह 24 hours later तो भाई यहां पर अगले दिन की शुरुआत हो गई है अभी है Friday 1 October 11.21 एम होरा सुबह के तो भाई काफी टाइम हो गया सुबह से लेकिन अभी तक कोई भी नया survey नहीं आया चाहे वो Google Opinion Reward हो यूगोव हो या वो Rakuten हो किसी में भी कोई भी नया survey नहीं आया सिर्फ टोलिना में एक या दो surveys नहीं आये बट उतने जादा कोई surveys नहीं नहीं आये तो यहां पर यह जो apps इनकी जो performance रही है वो बहुत जादा बेकार है मुझा पता था कि इनकी performance उतनी अच्छी नहीं होगी बट जितना मैंने सोचा था उससे भी बेकार रही है इनकी performance यतनी भी कोई खास performance नहीं रही है इन apps की तो यहां पर मैं आपको यही suggest करूँगा कि इन apps को यूज करने की जगा आप कोई अच्छी skills सिखो चाहे वो affiliate marketing हो, video editing हो, कोई भी जीज आप सीखो लेकिन यह जो apps है यहां पर आप अपना time based मत करो because आपने देखा ही कि यहां पर जो दो दिन हमने spend करें उसमें यहां पर हमें कोई भी जादा earning नहीं हो, मैंने सोचा था कि at least दिन में दो तीन डॉलर तो at least यहां पर earn कर सकते हैं लोग, लेकिन यहां पर दो तीन दिन में भी मुझे लग रहा है कि एक या दो डॉलर भी होने बहुत जादा मुश्किल है, तो मैं आपको यही suggest करूँगा कि यहां पर in apps को छोड़ कर आप कोई अच्छी skill सीखने पर focus करो